हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका होम TUITION चैनल पे। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि आज DELHI POLICE CONSTABLE का रिजल्ट है वो आने वाला है, लेकिन फिर भी बहुत सारे बच्चे लगातार मेरे पास व्हाट्सएप पे मैसेज कर रहे हैं कि सर मेरे इतने नंबर हैं, ये कैटेगरी है, मेरा फाइनल सिलेक्शन हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, ठीक है मैं सर मेरा क्या होगा, क्या एक दो नंबर से रह जाऊंगा, ठीक है। इस प्रकार के बहुत सारे कमेंट आपके यानी व्हाट्सएप पे मैसेज सुबह से मेरे पास आने लग रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो क्या रह सकती है, तो वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको एक बात कहना चाहूंगा कि देखो, जो आपका ईश्वर है, जो आपकी परम शक्ति है जिसे आप पूजते हैं, अगर वो आपको यहां तक आपको लेके आया है इस कंपटीशन में, तो वो आगे तक भी आपको लेकर जाएगा। अपने ईश्वर, अपने भगवान, अपने अल्लाह पर विश्वास रखिए। जो आपकी उंगली पकड़कर आपको यहां तक लेके आया है ना, आपको आगे तक भी लेके जाएगा। और हम तो यही उम्मीद करते हैं कि जितने भी कैंडिडेट हैं वो फिजिकल पास होके आए हैं उनमें सारे के सारे लगे, लेकिन ऐसा तो पॉसिबल नहीं है क्योंकि जितनी वैकेंसी है उतने ही कैंडिडेट बुलाए जाएंगे। लेकिन बहुत सारे बच्चों का यहाँ पे सपना है वो साकार होने वाला है। बे पॉजिटिव आशा, उम्मीद, ठीक है, और जो पॉजिटिव थिंकिंग है उसके साथ ही जीवन चलता है दोस्तों। तो हमेशा पॉजिटिव रहने की कोशिश कीजिए। जो बच्चे बॉर्डर लाइन पे हैं, विशेषकर जिनको लगता है, जैसे मान लीजिए ओबीसी की बात करें तो जिस बच्चे के चौंसठ नंबर है या पैंसठ नंबर है, वो सबसे ज्यादा टेंशन में है कि यार पता नहीं होगा कि नहीं होगा। देखो होगा या नहीं होगा, लिस्ट आपकी बन चुकी है भाई। आपके टेंशन लेने से, ज्यादा प्रेशर में आने से ये तो नहीं कि आपका लिस्ट में नाम आ जाएगा, या ऐसा नहीं हो सकता भी लिस्ट में नाम है तो कट जाएगा। लेकिन आप टेंशन लेके, प्रेशर लेके खुद भी परेशान हो रहे हो, अपने घर वालों को परेशान कर रहे हो। तो मैं इतना करना चाहूंगा, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। एक मतलब हरियाणा में कहावत है कि जो होगा देखा जाएगा। आपने अपना काम कर दिया, फिजिकल आपने क्वालिफाई कर दिया, आपने रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर दिया था, ठीक है। अब काम है भगवान का, ठीक है दोस्तों, और किस्मत का दोस्तों, ठीक है। क्योंकि कट ऑफ हो सकता है भाई हम जो बता रहे हैं आपको या अन्य टीचर्स ने आपको बताई है उससे ज्यादा चली जाए दो चार नंबर, या हो सकता है बिल्कुल कम चली जाए, तो ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। आप सभी जानते हैं कि रिटन एग्जाम जब हुआ था तो बहुत सारे यूट्यूबर ने आपको अस्सी जाएगी, फलाना जाएगी, दिकड़ा जाएगी, तब भी हमने आपको कट ऑफ बताई थी और लगभग वहीं पे आपकी कट ऑफ रही थी, ठीक है दोस्तों। हमने सत्तावन ओबीसी की सत्तावन मैंने कट ऑफ बताई थी, अट्ठावन कट ऑफ ओबीसी गई थी दोस्तों, ठीक है। हालांकि मैंने जनरल की ज्यादा बताई थी, कट ऑफ जनरल की कम गई थी रिटन एग्जाम की, ठीक है दोस्तों। तो ऐसा नहीं कि हम भी भाई भगवान है, हम भी एक्सपेक्टेड आपको बता रहे हैं और जो कट ऑफ मैंने आपको बता रखी है Male/Female दोनों की अलग अलग, उसी पर हम कायम हैं। दोनों वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाके उनको डिटेल से देख भी सकते हो दोस्तों, ठीक है। लेकिन फिर भी बहुत सारे बच्चों का यहाँ पे बार बार मेरे पास व्हाट्सएप पे मैसेज आ रहा था कि सर मेरे इतने नंबर हैं, मेरे बुझाई बताइए कितनों का रिप्लाई करें, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे एक बार फिर से मैं आपके लिए श्योर शॉट आपको कट ऑफ बताने वाला हूं कि कितनी कट ऑफ आपकी जाने वाली है। जो कट ऑफ हमने पहले बताई थी उसी पर आज भी कायम है, क्योंकि सकैम है वो बहुत ज्यादा नहीं हुआ है। और दोस्तों सबसे बड़ी चीज यह है कि भाई हो सकता है रिटन एग्जाम में किसी के पिछहत्तर नंबर हो, किसी के अस्सी हो, किसी के बासठ हो, किसी के इकसठ हो, लेकिन कट ऑफ डिपेंड करती है कि फिजिकल किन लड़कों ने किया, जिन्होंने फिजिकल पास किया उनके एवरेज नंबर कितने हैं, कट ऑफ इस बात पर डिपेंड करती है। इस बात पर डिपेंड नहीं करती कि रिटन एग्जाम में टॉपर का कितना स्कोर था, यह डिपेंड नहीं करती है फिजिकल के बाद दोस्तों, क्योंकि टॉपर जो है जनरली फिजिकल नहीं कर पाते हैं। फाइनली सेलेक्टेड जो है बच्चे वही होते हैं जो थोड़ा सा एवरेज स्टडी में है, एवरेज फिजिकल में है। अब कई मेरे जैसे भी हैं भाई, रिटन एग्जाम तो पास हो गया लेकिन फिजिकल नहीं हुआ। बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनका फिजिकल बहुत तगड़ा होगा लेकिन रिटन एग्जाम पास नहीं हुआ। तो ऐसे मतलब कहने का मतलब क्या है कि बीच वाले विद्यार्थी जो थोड़ा सा फिजिकल भी करते हैं और थोड़ी सी स्टडी करते हैं, वही बच्चे फाइनली सेलेक्ट होते हैं और वही चीज हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं दोस्तों, ठीक है। तो वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। एक बात और बताना चाहूंगा, जैसे रिजल्ट आएगा सबसे पहले आपको हमारे TELEGRAM CHANNEL पे मिल जाएगा, तो TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है दोस्तों। वहीं पे सबसे पहले आपको रिजल्ट मिल जाएगा और वीडियो तो आपको मिलेगी ही मिलेगी दोस्तों, ठीक है। तो बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको जितने विद्यार्थी जिनका लिस्ट में नाम मतलब जुड़ चुका है दोस्तों, रिलीज होना बाकी है लेकिन लिस्ट में नाम तो चढ़ गया है, ठीक है। तो हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। और जो बच्चे सेलेक्ट नहीं हो पाएंगे उनके लिए इतना ही करना चाहूंगा, जब भी आप किसी कंपटीशन में किसी भी मैदान में उतरते हो, चाहे वो दुनिया का कोई भी मैदान हो, किसी भी क्षेत्र का, आप दो चीजें मतलब अचीव करते हो, या तो उस लड़ाई में आप जीतते हो या आप समझदार बनते हो। अगर जीत जाओगे तो आपकी सरकारी नौकरी का जो सपना है वो पूरा हो जाएगा। अगर बाय the way आपका सिलेक्शन नहीं हुआ तो आपको ये सीख मिलेगी कि आपने गलती कहां पे की थी। आपको पता लगेगा कि मैथ आपका कमजोर रहा था, या जीके आपने कम पढ़ी, या रीजनिंग आपको ले डूबी, या कंप्यूटर में आपका एक भी सवाल सही नहीं हुआ, या फिजिकल में कहां दिक्कत की, रेस नहीं हुई, हाई जंप नहीं हुआ, लंग, यानी आपको अपनी गलतियों को ढूंढने का मौका मिलेगा। और जो अगली वैकेंसी आने वाली है, बहुत सारी वैकेंसी आपका इंतजार कर रही है दोस्तों। DELHI POLICE CONSTABLE, DELHI POLICE HEAD CONSTABLE, Delhi head constable जो AWO/TPO की है, SSC GD है, बहुत सारी वैकेंसी आपका इंतजार कर रही है। बस जरूरत है तो आपको पॉजिटिव और एक नई किरणों के साथ आगे बढ़ने की दोस्तों, ठीक है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कट ऑफ की। तो यहाँ पे जनरल की जो कट ऑफ रह सकती है सड़सठ से उनहत्तर रह सकती है, मैंने आपको डिटेल वीडियो में बता दिया है। यहाँ पे श्योर शॉट आपको बताने वाला हूं। ओबीसी की बात करें तो चौसठ से छियासठ, जी हाँ दोस्तों चौसठ वाले के भी चांस हैं और पैंसठ वाला भी बिल्कुल श्योर है दोस्तों, यानी कट ऑफ है ओबीसी की चौसठ से छियासठ के बीच में, इन दो नंबरों के बीच में रह सकती है दोस्तों, ठीक है। बात करें ईडब्ल्यूएस की तो सत्तावन से उनसठ रह सकती है। एससी की बात करें तो लगभग ईडब्ल्यूएस के बराबर रह सकती है, एक दो नंबर का ऊपर नीचे। अगर ये सत्तावन से उनसठ है तो मान लीजिए छप्पन से अट्ठावन भी हो सकती है। ये एक्सपेक्टेड हम बताए हैं, जो डाटा हमारे पास था उनके आधार पर मैंने आपको कट ऑफ ये बताई थी, ठीक है दोस्तों। आज भी उसी पर कायम है।
बात करें एसटी की तो इकसठ से तिरसठ जिस बच्चे के नंबर जुड़ रहे हैं वो 100 प्रतिशत उसका सिलेक्शन हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और वैसे भी अब तो चार पांच घंटे का ही टाइम बाकी रहेगा, शाम के पांच बजे या पांच बजे के बाद कभी भी आपका रिजल्ट है वो जारी किया जा सकता है आज की तारीख में दोस्तों, ठीक है। रिजल्ट आज ही आएगा, ये बात आप लिख के ले लीजिए। बात करें दोस्तों फीमेल कांस्टेबल की तो जनरल की जो कट ऑफ रह सकती है तिरपन से पचपन रह सकती है, लेकिन फिजिकल के बाद जो डाटा हमें प्राप्त हुआ है फिजिकल के बाद, तो यहां पे कट ऑफ तिरपन तो मुश्किल है, बावन के आसपास रह सकती है दोस्तों, बावन नंबर, ठीक है, बावन या तिरपन नंबर के आसपास फीमेल की कट ऑफ रह सकती है। तो जिस लड़की के पचास यानी इक्यावन बावन नंबर भी है तो वो निराश, देखो ये फाइनल कट ऑफ नहीं है भाई, ये एक अंदाजा है, थोड़ा बात आ रही समझ में ना। तो हम दिल्ली पुलिस के डीजी हैं ना दिल्ली पुलिस के हम कोई कर्मचारी हैं दोस्तों, ठीक है, हम सामान्य यूट्यूबर हैं आपके दिए हुए डाटा के आधार पे, और जो हमें थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन हमें हमारे फ्रेंड से मिल जाती है, दिल्ली पुलिस में काम करते हैं उनके माध्यम से जो कट ऑफ बताई है वो बता रहे भाई, ये फाइनल नहीं है। ऐसा नहीं कि मैंने ये बता दी तो जिनके कम नंबर है वो यार मेरा तो नहीं होगा, कम भी जा सकती है, ये एक्सपेक्टेड है दोस्तों, ठीक है। बात करें ओबीसी की तो 50 से बावन जिस लड़की के नंबर है, 50 से बावन, 50 नंबर वाली भी यहाँ पे पॉसिबल है। और यहाँ पे मैंने कट ऑफ में भी लिखा था और अब भी लिख रहा हूं, जिसके 49 नंबर है ना उसके भी चांस है यहाँ पे, क्योंकि कट ऑफ तो जर्नल की ही थोड़ी सी ज्यादा जाएगी, बाकियों की तो कम ही रहने की उम्मीद है दोस्तों। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जो अदर कैटेगरी के कैंडिडेट है वो भी जनरल में फाइट करने वाले हैं, तो जनरल की कट ऑफ थोड़ी सी अन्य कैटेगरियों के मुकाबले जो नंबर ऑफ गैप है वो थोड़ा ज्यादा रहता है, बाकी कैटेगरीज में इतना फर्क नहीं आएगा। तो जिस लड़की के उनचास नंबर है ना, अड़तालीस पॉइंट पिचहत्तर भी जिसके नंबर है वो भी उम्मीद बना के रख सकती है, ठीक है दोस्तों। एडब्ल्यूएस की बात करें तो 35 से सैंतीस और एससी की बात करें तो 43 से 45 नंबर, ठीक है, और एसटी की बात करें तो 44 से 46 नंबर जिस लड़की के बन रहे हैं, इससे भी कम मान सकते हैं। अगर ओबीसी के उनचास कट ऑफ जाती है तो आपके तो यहाँ पे तैंतालीस ही रहने की उम्मीद है दोस्तों, ठीक है। तो ये कट ऑफ हमने पहले बता दी थी आपको वीडियो के माध्यम से, लेकिन बहुत सारे बच्चे लगातार मेरे पास मैसेज कर रहे हैं व्हाट्सएप पे, तो रिप्लाई देना पॉसिबल नहीं हो पाता, तो इसलिए वीडियो एक बार फिर से आपको बता दी छोटी सी, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा कितनी कट ऑफ रह सकती है दोस्तों। जो मैंने कट ऑफ बताई है यहाँ पे, इसी के आसपास रहने की उम्मीद है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि आप इस दायरे में आ रहे होंगे और आप अपना सिलेक्शन है वो लेकर दिल्ली पुलिस में नौकरी के लिए आगे की कार्रवाई आप कर रहे होंगे दोस्तों। उम्मीद करते हैं कि इस बार आप अपने सपनों को जरूर पूरा करेंगे, ठीक है। एक बार फिर से कहना चाहूंगा कि लेटेस्ट अपडेट को पाने के लिए TELEGRAM CHANNEL पे ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है दोस्तों, तो कोई भी अपडेट आएगी आपको मिल जाएगी दोस्तों वहां पे, ठीक है। धन्यवाद।